नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल eMitra help video में। और दोस्तों आज आपको सभी को एक मैसेज मिला होगा। मैसेज है, प्रिय कियोस्क, कोरोना महामारी को देखते हुए आपके सिक्योरिटी वॉलेट तथा कमीशन को आपके बैंक खाते में आपकी सहमति के बाद ट्रांसफ़र किया जाना है। इसके लिए ईमित्र पोर्टल पर लॉगिन करके finance update bank account detail पर जाकर अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स चेक करें। यदि नया बैंक अकाउंट विवरण अपडेट करना है तो नया बैंक अकाउंट विवरण अपडेट करें, अन्यथा दर्ज विवरण पर सहमति दर्ज करें। ये केवल कियोस्क के ओनर द्वारा ही किया जाना है। आपके दर्ज बैंक खाते में उक्त राशि आपके स्थानांतरित कर दी जाएगी। दोस्तों ये मैसेज मिलने का मतलब है कि आपको जो सिक्योरिटी वॉलेट के पैसे जो आपको ईमित्र वॉलेट में ऑलरेडी आ चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों इस महीने का आपका जो मार्च माह का जो कमीशन आना है वो सरकार ने क्या फैसला किया है कि वो डायरेक्टली आपके बैंक खाते में डाला जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपके जो बैंक अकाउंट है उसको आपको अपडेट कर लेना है अपने ईमित्र कियोस्क का आईडी के अंदर। तो क्या प्रोसेस है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। तो इसीलिए ये मैसेज है। तो दोस्तों ये जो काम है जो कियोस्क का ओनर ही कर सकता है, ओनर के अलावा कोई भी ये काम नहीं कर सकता। अगर आप खुद ओनर हैं तो अपने मोबाइल के अंदर इसको लॉगिन करके आप बड़े ही आसानी से इसको कर सकते हैं। तो लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके जो पैसे हैं वो आपके ईमित्र वॉलेट में ही बने रहे, आपको बैंक खाते में इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको बैंक खाते के अंदर पैसे लेने हैं तभी इसी प्रक्रिया को पूर्ण करके आप बड़े ही आसानी से ये पैसे आपके बैंक खाते में आ जाएंगे जो सिक्योरिटी वॉलेट के हैं, प्लस आपके जो कमीशन बना है वो सभी। तो ये दोस्तों जानते हैं पूरा का पूरा प्रोसेस क्या रहता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि इस स्टेप को आपको फॉलो करना है। दोस्तों सबसे पहले आप थ्री लाइन दिखाई दे रही है, यहाँ पे क्लिक करना है ईमित्र पर लॉगिन हो जाने के बाद। उसके बाद दोस्तों यहाँ फाइनेंशियल का ऑप्शन है जहाँ से हम वॉलेट को रिफिल करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा अपडेट बैंक अकाउंट डिटेल, तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको मिलेंगे आईएफएससी कोड, उसके बाद बैंक का नाम, फिर ब्रांच कहाँ की है, फिर आपके अकाउंट नंबर आपको मिल जाएंगे। तो एक बार आपको इसकी जांच कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आपको एड्रेस डाल देना है। तो दोस्तों यहाँ पे एड्रेस थोड़ा मैं चेंज कर लेता हूँ क्योंकि बहुत लॉन्ग है, तो यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ शॉर्ट नाम। ओके दोस्तों यहाँ पे अगर आपके लॉन्ग नाम है तो यहाँ से आप सेम कर सकते हैं। यहाँ पे अकाउंट टाइप है, सेविंग वगैरह तो सेविंग ही है। फिर मैं यहाँ पे यस पे क्लिक करके इसको सबमिट पे क्लिक करूँगा और मेरा काम हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक बार मैं वापस इसकी जांच कर लेता हूँ कि आखिर ये सही डिटेल है या फिर नहीं।
तो यहाँ पे दोस्तों आईएफएससी कोड मेरे ओके हैं, बैंक ओके हैं, बैंक अकाउंट नंबर ओके हैं, पूरी डिटेल कंफर्म है। उसके बाद मैं दोस्तों सबमिट पे क्लिक करूँगा। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों डाटा अपडेट सक्सेसफुली और मेरा काम कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों ये एक महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मुझे लगा आप तक पहुंचाना जरूरी है, इसलिए सबसे जल्दी मैंने वीडियो बनाया और सबसे जल्दी आप तक ये जानकारी पहुंचाने की मैंने कोशिश की। आपको कंप्लीट जानकारी मिली। तो दोस्तों यहाँ पे एक बार वापस मैं क्लियर कर लेता हूँ। ये जो पैसा है आपके सिक्योरिटी वॉलेट का जो पैसा आया है, इसके बारे में मैंने पहले ही वीडियो बनाया है। दूसरा जो आपका मार्च माह का कमीशन आने वाला वो डायरेक्टली बैंक खाते में अगर आपको लेना है ईमित्र वॉलेट से, तो इसीलिए आपको ये बैंक अकाउंट नंबर अपडेट करवाने हैं। और एक बार आपने अपडेट करवा लिया तो डायरेक्टली आपके बैंक खाते के अंदर ये सारे के सारे पैसे आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इसी तरह के और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो बाय बाय दोस्तों।